ये देखिए हमारे French fries कितने अच्छे बने हैं। तो इसको बनाने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, तो उसके लिए मेरा वीडियो एंड तक देखिए। मुझे सपोर्ट करने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि जो भी मैं वीडियो डालूँ तो आप तक पहुँच सके। तो ranjana Sweet Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने तीन बड़े आलू ले लिए हैं, उसको ऊपर से पतला पतला छिलका मैंने निकाल दिया है, मतलब छील लिए है, तीनों आलू अच्छे से छील लिए। तो चलिए अभी हम लोग इसको काटते हैं। तो ये देखिए मैंने ऊपर से धो लिया है आलू को और ऐसे दो टुकड़ा कर लिया है। दो टुकड़े करने के बाद पतले पतले स्लाइस काटने हैं हमको। ये देखिए ऐसे पतला पतला काट लीजिए। फिर इसको फिर से हमको और पतला पतला काटना है। ये देखिए इसके तीन तीन भाग, चार चार भाग, ये देख सकते हैं आप। ऐसे ऐसे पतला पतला काट लीजिए आप। तो ये देख सकते हैं। तो सब काट लिया हमने। अभी हम इसको अच्छे से पानी से धो देंगे। तो तब तक हमने गर्म पानी रखा है और गर्म पानी को गैस पे रख के फिर गर्म पानी बंद कर दिया है, ज़्यादा उबाल नहीं दिया है, गर्म पानी रखा है। ये देख सकते हैं आप। तो इसको हम लोग धो देंगे। देखिए ये देखिए ऐसा गर्म पानी रखा है कि भाप उड़े, एकदम भी उबाला नहीं है। फिर आलू इसमें डाल के हमको पाँच मिनट तक इसमें ही रखना है, लेकिन गैस बंद रखना है, उबालना नहीं है हमको। पाँच मिनट के लिए गर्म पानी में ही रखना है। फिर पाँच मिनट हो जाएगी तो इसको गर्म पानी से निकाल के एकदम ठंडे पानी में डाल दीजिए। अगर फ्रिज का रहेगा तो अच्छा है, नहीं तो मटके का पानी में भी डाल सकते हैं। तो गर्म पानी से एकदम ठंडे पानी में डालिए, फिर अच्छे से हाथ से ऊपर नीचे करके उसको एक प्लेट में निकाल दीजिए। फिर एक कपड़ा लीजिए, उसके ऊपर अच्छे से इसको सुखा दीजिए थोड़ी देर, कम से कम दस पंद्रह मिनट उसको पंखे के नीचे सुखा दीजिए ताकि सब पानी निकल जाए। तो कपड़े से ऐसे देख सकते हैं आप, मैंने कपड़ा ले लिया है, फिर इसको अच्छे से कपड़े पे सुखा दिया है, ये देख सकते हैं। तो सिंगल सिंगल मैंने हाथ से कर दिया है ऐसे, और फिर बाद में ऊपर से कपड़ा ऐसे ऐसे थोड़ा कर देंगे, आप देख सकते हैं। तो फिर पंद्रह मिनट के बाद हम लोग ये देखिए पंखे के नीचे रखा था तो पानी सब निकल गया है। अगर नहीं निकला है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, पानी सब निकल जाएगा। ये देखिए। तो दोस्तों अभी चलिए तेल गरम करते हैं। एक प्लेट में निकाल लिया है मैंने ये सब। अभी तेल गरम हो चुका है हमारा, तो सब हमारे जो French fries है आलू के बनने वाले वो सब उसको तेल में डाल दीजिए। आँच हमें धीमी ही रखनी है, एकदम तेज़ आँच नहीं रखनी है। तो इसको हिलाते रहिए, बीच बीच में हिलाते रहिए। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो देखिए धीरे धीरे कलर चेंज हो रहा है एकदम, ये देख सकते हैं आप। तो हिलाते रहिए, तो जैसा कलर आएगा, ये देखिए कलर एकदम चेंज हो रहा है। तो देखिए बनके हमारे तैयार हो गए French fries, देख सकते हैं आप। तो मैंने एक कागज़ लिया है, प्लेट के ऊपर कागज़ रखा है, उसके ऊपर सब निकाल दिए, ये देखिए। तो अभी हम लोग इसमें डालने वाले हैं चाट मसाला। तो आप चाहे तो सेंधा नमक डाल के भी खा सकते हैं, आप चाहे तो चाट मसाला डाल डाल के भी खा सकते हैं, आप चाहे तो मैगी मसाला डाल के भी खा सकते हैं। तो कितने अच्छे हमारे French fries बने, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए, फिर खा लीजिए। तो जाते जाते एक सब्सक्राइब और लाइक तो बनता है, तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।